क्या आप जानते हैं इंडिया पाकिस्तान के मैच क्यों जरूरी हैं? अगर नहीं जानते तो चलिए आज हम आपको बताएंगे। नमस्कार, रणतंत्र देख रहे हैं आप, मैं हूं रौनक। देखिए, बात ऐसी है कि बॉडी में जान, खाने के बाद पान और क्रिकेट में इंडिया पाकिस्तान बेहद जरूरी है। ये बात अब ICC को समझ में आने लगी है। इसी वजह से चैंपियंस ट्रॉफी के लिए इंडिया और पाकिस्तान दोनों देशों को मनाने का भरपूर प्रयास किया जा रहा है। लेकिन ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम आपको बताते हैं। तो सीन कुछ ऐसा है कि ICC वाले जो है ना, वो क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी तो हैं, लेकिन इससे ज्यादा आप इनको एक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी समझिए। साल भर में कहां कौन कितना क्रिकेट खेलेगा ये ICC वाले डिसाइड करते हैं। लेकिन ये जो बायलैटरल सीरीज होती है, जैसे अभी इंडिया की जिम्बाब्वे से हुई और उसके बाद अब श्रीलंका से इंडिया खेलेगी, इसमें ICC को कोई फायदा नहीं होता। ICC को फायदा तभी होता है जब कोई ICC टूर्नामेंट कराया जाए। इसीलिए आपने देखा होगा कि हर साल कम से कम एक ICC टूर्नामेंट शेड्यूल किया जाता है। अगले साल तो दो है। और ये ICC टूर्नामेंट अब इसलिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि इंडिया पाकिस्तान और कहीं तो खेलेंगे नहीं, सिर्फ ICC टूर्नामेंट में ही नजर आते हैं। और ये कोई चमत्कार नहीं है कि दोनों एक ही ग्रुप में रहते हैं हमेशा। इसके पीछे ICC का खाली एक ही मकसद है,
पैसा ही पैसा होगा।
अब बात ऐसी है कि अभी हाल ही में खत्म हुआ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, बीस देशों ने पार्टिसिपेट किया, बहुत बढ़िया मैचेस हुए, हम तो जीत भी गए, इसीलिए मामला और भी जबरदस्त है। लेकिन खबर आ रही है कि ICC की जो मीटिंग चल रही है कोलंबो में, वहां पर यह बताया गया है कि अमेरिका में मैच रखवाने की वजह से ICC को एक सौ साठ करोड़ से ज्यादा का नुकसान हुआ है। बताओ कितना बुरा है कि साल में एक बार ही आपको पैसा कमाने का मौका मिलता है, लेकिन वहां भी आप Loss में चले गए। इस नुकसान की सबसे बड़ी वजह न्यूयॉर्क का स्टेडियम है, जो कि टेम्पररी बेसिस पर बनाया गया था, जहां मैच भी ढंग से नहीं हो पाए, पिच भी एकदम खराब थी। न्यूयॉर्क में खेला गया हर मैच नुकसान में गया है सिवाय एक के, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। बस अब आप समझ लो कि जब एशिया कप और ICC टूर्नामेंट होता है तो क्यों इंडिया और पाकिस्तान ऑटोमेटिकली एक ग्रुप में आ जाते हैं। और बाहर से कोई कितना भी ये बोल ले कि पाकिस्तान से नहीं खेलना चाहिए, लेकिन सिस्टम में आते ही सबको पता है कि पाकिस्तान से खेलना मजबूरी है। यही वजह है कि पिछले साल एशिया कप के दौरान जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच था और वहां पर बारिश होने के चांस थे, तो रातों रात उस मैच को एक रिजर्व डे बना दिया गया था। यह सुविधा बाकी किसी और मैच को नहीं दी गई थी। आपको याद दिला दूं, एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष उस वक्त जय शाह थे। इसलिए कोलंबो में जो मीटिंग चल रही है उसमें हर तरह से ही कोशिश की जा रही है कि या तो इंडिया पाकिस्तान चली जाए या फिर पाकिस्तान हाइब्रिड मॉडल के लिए मान जाए, क्योंकि अगर इंडिया पाकिस्तान का मैच नहीं होगा तो फिर ICC के क्या हालात हैं आपको इस वर्ल्ड कप से पता चली गया है। आपको इस मुद्दे पर क्या कहना है कमेंट करके बताना। एक दो दिन में इस बात पर भी क्लैरिटी आएगी कि इंडिया पाकिस्तान जाएगी या नहीं। इस पर भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो अपन करने वाले हैं, इसलिए आप चैनल सब्सक्राइब करके जाना। Facebook पे देख रहे हो तो पेज को जरूर लाइक करना। आपको क्या लगता है इंडिया को पाकिस्तान जाना चाहिए या फिर संजू बाबा?
नहीं।
<laughs> कमेंट करके बताओ। कल फिर से वीडियो देखने यहां पर आओ। Thank you for watching, see you tomorrow. जय हिंद।